Hello everyone, welcome to HVS Studies. तो दोस्तों आज हम अपनी इस वीडियो में कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस करेंगे न्यू अपॉइंटमेंट 2021 से रिलेटेड। ये जो टॉपिक होता है ये मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक होता है आपके एग्जाम के लिए। इस टॉपिक से हर एक शिफ्ट में, हर एक एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो इस टॉपिक के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आज हम अपनी इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। अगर आपको वीडियो पसंद आए, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। जितने भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स होते हैं, हर एक कॉम्पिटेटिव एग्जाम के लिए ये वीडियो मोस्ट इंपॉर्टेंट रहेगी। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं, देखते हैं पहला क्वेश्चन क्या है। तो हमारा पहला क्वेश्चन है, Who has recently become the new prime minister of Norway? तो नॉर्वे के नए प्रधानमंत्री किसको बनाया गया है? तो हमारा आंसर हो जाएगा Jonas Gahr Store. Jonas Gahr Store जो है इनको बनाया गया है, इनको चुना गया है प्रधानमंत्री नॉर्वे कंट्री का। अब यहाँ पे जो कंट्री रहेंगी जिनकी अभी अब हाल ही में अपॉइंटमेंट हुई है, प्राइम मिनिस्टर हो गए, प्रेसिडेंट हो गए, हेड होंगे, जो भी अभी हाल ही में नए अपॉइंट किए गए हैं उनको हम एक बार देख लेते हैं। तो न्यू चांसलर चुना गया है ऑस्ट्रेलिया का अलेक्जेंडर शेटलबर्ग को, पीएम चुना गया है मोरक्को का अजीज अकनौच को, प्रेसिडेंट चुना गया है उज्बेकिस्तान का शौकत मिर्जियोयेव को, प्रधानमंत्री रहेंगे जापान के फुमियो किशिदा, प्रेसिडेंट चुना गया है एस्टोनिया का अलार कैरिस को, पीएम चुना गया है म्यांमार का मिन ओंग हेलिंग को, पीएम चुना गया है अर्मेनिया कंट्री का निकोल पेशिनियन को, प्रधानमंत्री चुना गया है मलेशिया का इस्माइल सबरी जोकब। तो ये सब जो रहेंगी नई अपॉइंटमेंट रहेंगी, जो कंट्रीज के हेड अभी हाल ही में चुने गए हैं वो सब ये रहेंगे। इस वीडियो में हम हर एक क्वेश्चन को बिल्कुल डिटेल में डिस्कस करेंगे, तो आप वीडियो को ज़रूर लाइक करें। अगला क्वेश्चन देखते हैं। Recently the term of governor of Reserve Bank of India has been extended by 3 years. Who is the current governor of RBI? तो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के जो टर्म है, जो टाइम पीरियड होता है हेड का, उसको 3 साल के लिए बढ़ा दिया गया है, एक्सटेंड कर दिया गया है। तो अभी करंट टाइम में कौन रहेंगे गवर्नर जिनका टाइम पीरियड 3 साल के लिए बढ़ चुका है? तो हमारा आंसर हो जाएगा शक्तिकांत दास। तो शक्तिकांत दास जो है ये करंट टाइम में गवर्नर हैं रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के, जिनका कार्यकाल जो है वो 3 साल के लिए बढ़ा दिया गया है। अगर कुछ और बात करी जाए तो यूनिसेफ जो ऑर्गेनाइजेशन है, United Nation International Children Emergency Fund, उसके नए हेड चुने गए हैं। तो वो कौन है? तो कैस्ट्रिन रसल को नया हेड चुना गया है यूनिसेफ का। फिक्की जो ऑर्गेनाइजेशन है उसका प्रेसिडेंट किसको चुना गया है? तो संजीव मेहता को चुना गया है। NHAI National Highway Authority of India का चेयरपर्सन किसको चुना गया है? तो अलका उपाध्याय को चुना गया है। चेयरपर्सन की अगर बात करी जाए इंडियन टूरिज्म डेवलपमेंट कॉरपोरेशन के, तो वो कौन है? तो संबित पात्रा को चुना गया है, जो कि पहले स्पोक पर्सन थे बीजेपी के। हेड किसको चुना गया है? नेशनल डिफेंस कॉलेज का, तो हमारा आंसर हो जाएगा मनोज कुमार मागो। ट्विटर किसको चुना गया है? सीईओ का। सीईओ कंपनी के ट्विटर मोस्ट इंपॉर्टेंट रहेंगे, एक इंडियन ओरिजिन के रहेंगे, इसलिए ये क्वेश्चन आपसे ज़रूर पूछा जाएगा। तो पराग अग्रवाल जो हैं इनको चुना गया है ट्विटर कंपनी का सीईओ।
Who has recently became the first women president of the Marylebone Cricket Club? तो मैरिलबन क्रिकेट क्लब जो है उसकी पहली महिला प्रेसिडेंट कौन बनी है? तो हमारा आंसर हो जाएगा क्लेयर कोनोर। क्लेयर कोनोर जो है ये पहली महिला प्रेसिडेंट चुनी गई हैं मेलबर्न क्रिकेट क्लब की। अगर कुछ क्रिकेट से रिलेटेड और Current Affairs की बात करी जाए तो यूनिक्स जो एक कंपनी रहेगा उसका ब्रांड एम्बेसडर चुना गया है जसप्रीत बुमराह, इंडियन बॉलर रहेंगे। किनारा कैपिटल का ब्रांड एम्बेसडर चुना गया है रविंद्र जडेजा को, ये भी एक इंडियन क्रिकेटर रहेंगे। आईसीसी जो है इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल, उसके करंट टाइम में सीईओ चुने गए हैं। परमानेंट सीईओ कौन चुना गया है? तो जियोफ अलार्डिस को परमानेंट सीईओ चुना गया है आईसीसी का। नेक्स्ट हेड कौन चुने गए हैं नेशनल क्रिकेट अकेडमी के? तो हमारा आंसर हो जाएगा VVS Laxman. Who has been chosen as the mascot of Namami Gange programme? तो नमामि गंगे जो प्रोग्राम है उसको पॉपुलर करने के लिए किसको चुना गया है, मस्कॉट जो है वो किसको चुना गया है? तो हमारा आंसर हो जाएगा चाचा चौधरी। चाचा चौधरी से रिलेटेड कॉमिक्स आती थी पहले, तो वो चु-, उनको चुना गया है प्रमोशन के लिए नमामि गंगे प्रोग्राम का। Who is the chairman of the jury for Berlin International Film Festival 2022? तो बर्लिन इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल जो होगा 2022 में, तो उसके लिए इनमें से किसको चेयरमैन चुना गया है जूरी का? तो हमारा आंसर हो जाएगा M Night Shyamalan. M Night Shyamalan को चुना गया है चेयरमैन जूरी का बर्लिन इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल के लिए। अगर फिल्म से रिलेटेड कुछ बात करी जाए तो प्रेसिडेंट किसको चुना गया है मामी फिल्म फेस्टिवल का? तो आपका आंसर हो जाएगा प्रियंका चोपड़ा जोनस को। एम्बेसडर किसको चुना गया है रशियन फिल्म फेस्टिवल का, रशियन फिल्म फेस्टिवल का? तो हमारा आंसर हो जाएगा Imtiaz Ali. Who was recently re-elected as the chairman of I D, IBDF, Indian Broadcasting and Digital Foundation? तो इसका, तो इसका चेयरमैन दोबारा किसको चुना गया है? तो हमारा आंसर हो जाएगा के माधवन। तो के माधवन को ही दोबारा चुन लिया गया है चेयरमैन I B, IBDF का। अगर कुछ और नए चेयरमैन प्रेसिडेंट के रिलेटेड बात करी जाए तो weight lifting federation of India के प्रेसिडेंट कौन चुने गए हैं? तो सहदेव यादव। एसोसिएशन जो है म्यूचुअल फंड की इंडिया की, उसका हेड किसको चुना गया है? तो ए बाला सुब्रमण्यम को चुना गया है। नेशनल रिसर्च डेवलपमेंट कॉर्पोरेशन का हेड किसको चुना गया? तो अमित रस्तोगी को चुना गया है। इंडियन स्पेस एजेंसी का चुना गया है जयंत पटेल को। डायरेक्टर जनरल किसको चुना गया है? बीएसएफ, बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स का। तो आपका आंसर हो जाएगा पंकज कुमार सिंह को। एनसीसी का डायरेक्टर जनरल किसको चुना गया है? तो आपका आंसर होगा गुरबीर पाल सिंह को। चेयरमैन को किसको चुना गया है? सीबीडीटी का। तो आपका आंसर हो जाएगा जेबी महापात्रा। सारे के सारे क्वेश्चंस मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं आपके एग्जाम के लिए, 100% आपको एग्जाम में देखने को मिलेंगे। अगला क्वेश्चन देखते हैं।
अगले क्वेश्चन पे बढ़ने से पहले हम आपको बताना चाहते हैं STATIC GK TOPICWISE एक ई बुक हमारे द्वारा लॉन्च करी गई है जो कि सिर्फ आपको सिक्सटी नाइन रुपीज़ में प्रोवाइड कराई जा रही है। आप इसको एक बार ज़रूर ट्राई करके देखें, हंड्रेड परसेंट आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट रहेगी एग्जाम्स के लिए। इसमें ये सभी टॉपिक्स होंगे, तेरह से चौदह टॉपिक्स हैं जो कि आपके एग्जाम में ज़्यादातर पूछे ही पूछे जाते हैं, उनको हमने इस वीडियो में डिस्कस करा है। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप इसको डिस्क्रिप्शन में जाके बाय कर सकते हैं। अगर कुछ डाउनलोडिंग में इशू आता है तो हमारी जीमेल आईडी आपको प्रोवाइड कराई गई है, आप इस पर डायरेक्टली मेल कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं। Who has recently been appointed as the chairman of the Stop, Stop TB Partnership Board? तो स्टॉप टीबी पार्टनरशिप बोर्ड का चेयरमैन किसको चुना गया? तो हमारा आंसर हो जाएगा मनसुख मांडविया। मनसुख मांडविया को चुना गया है स्टॉप टीबी पार्टनरशिप बोर्ड का chairman. Which country has been recently approved by the New Development Bank as a new member? तो ये भी एक मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा, कौन सी कंट्री रहेगी जिसको नया मेंबर चुना गया है न्यू डेवलपमेंट बैंक का? तो हमारा आंसर हो जाएगा ऑल ऑफ द अबव। तो यूनाइटेड अरब एमिरेट्स, बांग्लादेश और उरुग्वे, उरुग्वे, ये तीन कंट्रीज रहेंगी जिनको कि नया मेंबर चुन लिया गया है न्यू डेवलपमेंट बैंक का। Who has recently been appointed as the first woman CMD of Engineers India Limited? तो इंजीनियर्स इंडिया लिमिटेड जो कंपनी है उसकी पहली महिला सीएमडी कौन चुनी गई है? तो हमारा आंसर हो जाएगा वर्तिका शुक्ला। वर्तिका शुक्ला को चुना गया है इंजीनियर इंडिया लिमिटेड का नया सीएमडी। अगर कुछ और अपॉइंटमेंट न्यू हेड की बात करी जाए तो वो देख लेते हैं। तो नेशनल फर्टिलाइजर लिमिटेड का सीएमडी किसको चुना गया है? तो निर्लेप सिंह राय को चुना गया है। नेशनल कमीशन फॉर माइनॉरिटीज का हेड किसको चुना गया है? तो इकबाल सिंह लालपुरा को चुना गया है। चीफ कौन चुना गया है? इंडियन एयरफोर्स का। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा एग्जाम के लिए, विवेक राम चौधरी को चुना गया है। फर्स्ट वुमेन डायरेक्टर जनरल किसको चुना गया है? जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया का। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन एग्जाम के लिए धृति बनर्जी को चुना गया है। कंट्रोलर जनरल ऑफ अकाउंट्स किसको चुना गया है? दीपक दास को। आईटीबीपी का डायरेक्टर जनरल कौन चुना गया है? तो संजय अरोड़ा को। Who was recently appointed president of the International Road Federation of India? तो International Road Federation of India के प्रेसिडेंट कौन चुने गए हैं? तो हमारा आंसर हो जाएगा सतीश पारे-, सतीश पारेख। सतीश पारेख को चुना गया है International Road Federation of India का head president. Who has been recently appoint, approved for appointment as MD and CEO of IDFC First Bank? तो IDFC First Bank जो है उसके लिए एमडी और सीईओ किसको चुना गया है? तो हमारा आंसर हो जाएगा वी विद्यानाथन। वी विद्यानाथन को चुना गया है IDFC First Bank का एमडी और सीईओ। अगर कुछ बैंक से रिलेटेड बात करी जाए तो एग्जिम बैंक जो होता है, export import bank of India, उसके नए एमडी कौन चुने गए हैं? तो हर्ष भूपेंद्र भंगारी को चुना गया है। उज्जीवन स्मॉल फाइनेंस बैंक का सीईओ किसको चुना गया है? तो संजीव बरनवाल रहेंगे। इंडियन बैंक के एमडी और सीईओ किसको चुने गए हैं? तो शांति लाल जैन रहेंगे। फिक्की के डायरेक्टर जनरल कौन रहेंगे? तो अरुण चावला रहेंगे। इंडियन पोर्ट्स ग्लोबल लिमिटेड के आलोक मिश्रा को एमडी चुना गया है। Who has been recently appointed as the new governor of Uttarakhand? Uttarakhand के नए गवर्नर कौन चुने गए हैं? तो हमारा आंसर हो जाएगा गुरमीत सिंह। गुरमीत सिंह को नया गवर्नर चुना गया है उत्तराखंड स्टेट का। अगर 2021 में न्यू स्टेट के गवर्नर्स की बात करी जाए तो उसको एक बार देख लेते हैं। काफ़ी सारी स्टेट्स हैं जिनके नए गवर्नर चुने गए हैं और एग्जाम में 100% पूछे जाएंगे। हम इन क्वेश्चंस को पहले भी डिस्कस कर चुके हैं, लेकिन आगे आपके एग्जाम के लिए इतने इंपॉर्टेंट हैं कि हम दोबारा एक बार रिवाइज कर लेते हैं। तो पंजाब के गवर्नर कौन है? बनवारी लाल पुरोहित। तमिलनाडु के कौन है? आर एन रवि। गोवा के रहेंगे पी एस श्रीधरन पिल्लई। हरियाणा के हैं बंदरू दत्तात्रेय। हिमाचल प्रदेश का चुना गया है राजेंद्र आर्लेकर को। रमेश बैस रहेंगे झारखंड के। थवारचंद गहलोत को चुना गया है कर्नाटका का। मंगूबाई चंगूबाई पटेल रहेंगे मध्य प्रदेश स्टेट के। ला गणेशन रहेंगे मणिपुर के। और जगदीश मुखी के पास एडिशनल चार्ज रहेगा नागालैंड का। और कौन सी स्टेट रहेगी जहां के ये गवर्नर हैं? तो जगदीश मुखी जो है ये आसाम स्टेट के भी गवर्नर रहेंगे। त्रिपुरा का चुना गया है सत्यदेव नारायण आर्य को। तो ये सभी 2021 में न्यूली अपॉइंटेड गवर्नर्स रहेंगे। रीशफल किया गया था, उसके बाद जो अभी करंट टाइम में गवर्नर्स हैं उनको हमने इस, इस क्वेश्चन में डिस्कस किया है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। Who has recently become independent director of HSBC Asia? तो HSBC Asia के नए इंडिपेंडेंट डायरेक्टर किसको चुना गया है? तो हमारा आंसर हो जाएगा रजनीश कुमार को। रजनीश कुमार जो कि पहले एसबीआई के, जो कि पहले एसबीआई से रिलेटेड थे, इनको अब इंडिपेंडेंट डायरेक्टर चुन लिया गया है HSBC Asia का। Who was appointed as the chairman of International Union for Conservation of Nature, जिसको कि IUCN भी बोला जाता है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा। तो International Union for Conservation of Nature का चेयरमैन किसको चुना गया है? तो हमारा आंसर हो जाएगा रजान अल मुबारक। रजान अल मुबारक को चुन लिया गया है chairman International Union for Conservation of Nature का। Who has become the new CEO of Yahoo company? तो याहू कंपनी के नए सीईओ कौन चुने गए हैं? तो हमारा आंसर हो जाएगा जिम लेंजोन। जिम लेंजोन को चुना गया है नया सीईओ याहू कंपनी का। Who has become the private secretary of defence minister Rajnath Singh? तो डिफेंस मिनिस्टर जो है राजनाथ सिंह, उनका प्राइवेट सेक्रेटरी किसको चुना गया है? तो हमारा आंसर हो जाएगा आलोक तिवारी। आलोक तिवारी को चुना गया है प्राइवेट सेक्रेटरी डिफेंस मिनिस्टर राजनाथ सिंह का। अगर कुछ और इंपॉर्टेंट बात करी जाए तो जॉइंट सेक्रेटरी चुना गया है मिनिस्ट्री ऑफ कॉपरेट का, कॉपरेशन का अभय कुमार सिंह को। यूएनजीए के सेवेंटी सिक्स्थ चेयरमैन कौन है? तो अब्दुल्ला शाहिद रहेंगे। कौन सी कंट्री से हैं ये क्वेश्चन पूछा जाता है, तो मालदीव से रहेंगे। एलआईसी के एमडी किसको चुना गया है? तो मिनी इपे को चुना गया है। प्रेसिडेंट किसको चुना गया है इंडियन न्यूज़पेपर सोसाइटी का? तो वो रहेंगे मोहित जैन। राज्यसभा के सेक्रेटरी जनरल कौन चुने गए हैं? तो पीसी मोदी को राज्यसभा का सेक्रेटरी जनरल चुन लिया गया है। एनसीबी का डायरेक्टर जनरल कौन है? तो एस एन प्रधान रहेंगे। सीआईएसएफ के हेड कौन है? तो शील वरदान सिंह रहेंगे। नेवल स्टाफ के चीफ किसको चुना गया है? तो आर हरि कुमार को चुना गया है। सारे ही क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके एग्जाम के लिए, इनमें से भी हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन आपको एग्जाम में देखने को मिलेंगे। Who is the new chief minister of Punjab state? Punjab state के नए चीफ मिनिस्टर कौन चुने गए हैं? तो हमारा आंसर हो जाएगा चरणजीत सिंह चन्नी। चरणजीत सिंह चन्नी को चुना गया है नया चीफ मिनिस्टर पंजाब स्टेट का। Which Indian was recently placed in this list of 17 SDG advocates of the United Nation? तो 17 एसडीजी लिस्ट जो है एडवोकेट्स की यूनाइटेड नेशन, यूनाइटेड नेशंस की, उसमें कौन से भारतीय हैं जिनको चुना गया है? तो हमारा आंसर हो जाएगा कैलाश सत्यार्थी। कैलाश सत्यार्थी जो है इनको शामिल किया गया है 17 एसडीजी लिस्ट में एडवोकेट्स की यूनाइटेड जनरल यूनाइटेड नेशंस की। Who will be the first woman chief justice of Supreme Court of India? तो सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया की पहली महिला चीफ जस्टिस कौन चुनी जाएंगी? तो हमारा आंसर हो जाएगा जस्टिस बीवी नागरत्ना। तो जस्टिस बीवी नागरत्ना को पहला वुमेन चीफ जस्टिस बनाया गया है सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया का, और इनका जो कार्यकाल रहेगा वो शायद 2027 से स्टार्ट होगा। अगर पाकिस्तान की आपसे एग्जाम में पूछी जाए कि पहली महिला, पहली वुमेन चीफ जस्टिस किसको चुना गया है पाकिस्तान की, तो वो हो जाएंगी आयशा मलिक। आयशा मलिक रहेंगी पाकिस्तान की, बीवी नागरत्ना रहेंगी इंडिया की। Who is the current chairperson of the National Commission for Women whose tenure was recently extended by 3 years? तो कौन रहेंगी करंट टाइम में chairman National Commission for Women की, जिनका टाइम पीरियड जो है वो 3 साल के लिए बढ़ा दिया गया है? तो हमारा आंसर हो जाएगा रेखा शर्मा। रेखा शर्मा का टाइम पीरियड जो है ये 3 साल के लिए बढ़ा दिया गया है। Who has recently been appointed Mission Director of UN Agency for International Development? तो ये भी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है एग्जाम के लिए। तो यूएस एजेंसी जो है इंटरनेशनल डेवलपमेंट की, उसके लिए मिशन डायरेक्टर किसको चुना गया है? तो हमारा आंसर हो जाएगा वीना रेड्डी। वीना रेड्डी को चुना गया है US agency for international development का मिशन डायरेक्टर। तो दोस्तों ये था हमारी वीडियो का आखिरी क्वेश्चन। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो वीडियो को लाइक करें। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। और हमारी 3 ई बुक रहेंगी, एक हमने पहले ही डिस्कस करी है STATIC GK की ई बुक रहेगी, 69 रुपीज़ में आपको प्रोवाइड कराई जा रही है। उसके अलावा 2000 क्वेश्चंस की ई बुक रहेगी, सिर्फ 99 रुपीज़ में आपको प्रोवाइड कराई जा रही है।
एक ई बुक रहेगी हमारी जनवरी से जून 2021 current Affair की, वो सिर्फ आपको ट्वेंटी नाइन रुपीज़ में प्रोवाइड कराई जा रही है। अगर आप इंटरेस्टेड हो तो तीनों का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप डिस्क्रिप्शन में जाके बाय कर सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों।